स्वागत है आप सभी का quick hindi पर, मैं हूं abhinav singh। दोस्तों नौवां पार्ट है ये दिसंबर में जिनका एग्जाम होने वाला उनके लिए स्पेशली। बाकी आठ जो लोग नहीं देखो ना ज़रूर देख लेना, उसको मिस मत करना, सारा कंटिन्यू देख लेना आपको। और भी बहुत सारे प्लेलिस्ट में आप जा, जाके देखोगे, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में से दे देता हूँ। तो प्लेलिस्ट में आपको न्यू सिलेबस का ट्यूटोरियल देख लेना है, मास्टर क्लास देख लेना है, पूछे गए क्वेश्चन देख लेना है, बहुत सारा मिलेगा उसमें। तो जिसको तैयारी अच्छे से करनी हो ना उसमें देख सकते हो आप लोग, वहाँ मिलेगा बहुत सारा। और फेसबुक इंस्टाग्राम पे सब लोग जरूर वहाँ से फॉलो कर लेना, वहीं से मुझे क्वेश्चन भेजना है सभी को। क्वेश्चन सब लोग को भेजना है जब एग्जाम होगा तो, तो वही मैं बताता हूँ, तो सेम डे मैं उसको भी डिस्कस करूँगा। आठ बजे सब लोग कोशिश किया करो कि आठ बजे सब लोग रेडी रहा करो, ठीक है, ताकि सब लोग अच्छे से टेस्ट दे सको। और वीडियो को सब लोग को लाइक करना है आप सभी को। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि यूपीआई के रेफरेंस में पीएसपी में एस का फुल फॉर्म क्या होता है। सेम क्वेश्चन ऐसे ही आता है एग्जाम में, सेम ऐसे ही। तो यूपीआई तो सब जानते हो, यूपीआई मतलब यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। और पीएसपी में एस का मतलब पूछ रहा है, तो पीएसपी का मतलब अगर हमें पता है तो एस का मतलब हम इजीली निकाल लेंगे। तो एस का, पीएसपी का मतलब क्या होता है? Payment service provider. तो एस का मतलब क्या हुआ? सर्विस। सिंपल सा है, पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर होता है, जो कि बैंकिंग टर्म्स में यूज होता है। ये यूपीआई के रेफरेंस में पूछ रहा था, इसे क्वेश्चन सेम आता है, इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए कौन सी नेटवर्किंग साइट है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे भी, तो सिंपल क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है। आप अभी चलते रहो, कंटिन्यू फॉलो करते रहो, एग्जाम नज़दीक आते आते मैं आपको और बताऊंगा अच्छे से, ठीक है। अभी इसको ऐसे फॉलो करते रहो। अभी एग्ज़ाम का तो नोटिफिकेशन आया नहीं है कुछ, तो अभी टाइम है थोड़ा सा, एक हफ्ते तो मान चलो टाइम है, इजीली अभी टाइम है, पाँच छः दिन, एक हफ्ते पहले नोटिफिकेशन आ जाता है कि इस डेट को एग्ज़ाम होगा। कभी-कभी जल्दी भी दे देते हैं, जैसे एक हफ्ते से और पाँच छः दिन पहले ही दे देते हैं। तो अभी तो एक हफ्ते मान के चलो उसके पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसका टेंशन नहीं लेना है। तो ट्विटर जो होता है दोस्तों, इसमें छोटे पोस्ट करने के लिए होता ही है, सभी जानते हो, है ना। तो इसमें पूछते हैं कि मैक्सिमम ट्विटर में कितना मतलब करेक्टर यूज कर सकते हैं, तो एक दो सौ अस्सी मैक्सिमम है। ये जानते हो नहीं जानते हो, जान लो, नहीं जानते तो एक स्पेशली मैं बनाया हूँ वीडियो सोशल नेटवर्किंग वाला, तो उसको सब लोग देख लेना, प्ले लिस्ट में मिल जाएगा वो भी, ठीक है। अब नेक्स्ट, सर्फिंग क्या होता है? सर्फिंग मालूम है सर्फिंग का मतलब क्या होता है? अभी उस दिन मैं डिस्कस कर रहा था आपसे, एक होता है ब्राउजिंग, एक होता है सर्फिंग। तो सर्फिंग मतलब इंटरनेट पे कुछ सर्च करना, सिंपल सी बात है। और ब्राउजिंग मतलब होता है कि किसी वेबसाइट पे आप विजिट हो, किसी वेब पेज पे कुछ कर रहे हो, काम कर रहे हो, फिर आपको कोई लिंक मिल गया अच्छा सा, हाँ यार इसको सीखना है, हमें देखना है इसके बारे में, तो उसको क्लिक करें, उसको बोलते हैं ब्राउजिंग। मतलब एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज पे जाना ब्राउजिंग, और सर्फिंग मतलब इंटरनेट पर कुछ सर्च करना, सर, सर्फिंग। तो दोनों पता होना चाहिए। अब next, Internet Explorer web page नहीं दिखा सकता, ये ट्रू है कि फॉल्स?
कॉमन सा क्वेश्चन है, सिंपल सा ये, अगर देखा जाए तो। इंटरनेट एक्सप्लोरर वेब पेज नहीं दिखा सकता, ये सही बात है कि गलत? तो बड़ा सिंपल सा एक, तो इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या करता है, वेब पेज ही तो दिखाता है और काम ही क्या है इसका, है ना, तो फॉल्स हो जाएगी ये, बोला नहीं दिखा सकता तो वेब पेज ही दिखाता है सिर्फ वो, ठीक है। नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस में स्क्रीन बड़ी करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? अब स्क्रीन बड़ी करने की बात आए या फिर फुल स्क्रीन करने की बात आए, है ना, उसका मतलब एक ही होता है। जैसे अब कभी-कभी क्या होता है कि क्वेश्चन का आंसर नहीं पता होता हमें, तो मान लो ऐसे चार ऑप्शन दे दिए हमारे सामने, तो क्या करो, कंट्रोल प्लस जे किसका होता है, जस्टिफाई अलाइनमेंट का होता है, है ना, और कंट्रोल प्लस जेड किसका होता है, अम, अंडो करने के लिए होता है, अंडो करने के लिए कंट्रोल प्लस जेड होता है। बचा क्या, यही सिर्फ बचा। इसी control plus shift plus J होता है फुल स्क्रीन करने के लिए या फिर स्क्रीन बड़ा करने के लिए control plus shift plus J होता है। याद रखना ये बात, बहुत पूछते हैं, फुल स्क्रीन पूछे या फिर बड़ी करने के लिए पूछे, दोनों तो यही है, ठीक है। अब नेक्स्ट, डेटा परिवर्तन या कोड अनुवाद किस लेयर का प्रयोग करता है, मतलब किस लेयर पर कार्य करता है कुल मिला के। डेटा परिवर्तन, ट्रांसलेटन मतलब ट्रांसलेशन जिसको बोलते हैं, सॉरी, जो ट्रांसलेट करता है, ट्रांसलेशन जो होता है वो किस लेयर पर कार्य करता है। एक वीडियो मैं स्पेशली बनाया हूँ ऐसे, इसका O S I, A O S I model का क्वेश्चन है, ओ एस I model का एक वीडियो बना दिया हूँ मैं, डिटेल से समझाया हूँ उसके बारे में, होता क्या है, कैसे कैसे होता है सब कुछ, ये सब बताया हूँ मैं। तो अनुवाद वगैरह किस पर होता है, तो अगर दिमाग लगाओगे ना इसमें तो आपका आंसर मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो इसका आंसर हो जाएगा प्रेजेंटेशन लेयर। अब प्रेजेंटेशन लेयर क्यों? प्रेजेंटेशन क्या होता है, प्रेजेंट करने के लिए कोई चीज़ होता है, मतलब हमें वो जो दिखाता है, प्रेजेंट करता है हमारे सामने, तो उसी पे तो कोड वगैरह अनुवाद करके तभी तो होगा वो प्रेजेंट, है कि नहीं। जैसे किसी भी कोड में आता है लेकिन हमें जो दिखा दिख रहा है वो हमें समझने योग्य बना देता है, तो उसको बोलते हैं प्रेजेंटेशन लेयर। उसी पे डेटा वगैरह मतलब कोड अनुवाद जो भी हो, ट्रांसलेशन वगैरह होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन है? ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे तो। इनमें से सर्च इंजन कौन सा है आपको लग रहा है? लिनक्स क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूनिक्स क्या है? ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है। वास्टा तो कुछ होता नहीं। अल्टा विस्टा इसका आंसर हो जाएगा। अल्टा विस्टा एक सर्च इंजन एक प्रकार का, ठीक है, याद रखना ये बात, मालूम होना चाहिए सबको वैसे तो, ठीक है। अब नेक्स्ट, पीओपी का फुल फॉर्म क्या होता है? पीओपी एक देखो, एक होता है पीओपी थ्री जो कि पीओपी थ्री जो कि ईमेल में यूज होता है, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल उसको बोलते हैं। तो उसमें तो ऑप्शन में तो है ही नहीं कुछ, ये पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल तो है ही नहीं। एक तो होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, इसमें होता है, ये बैंकिंग का है क्वेश्चन, डिजिटल फाइनेंस का क्वेश्चन है ये पीओपी।
एक होता है पीओएस, एक होता है पीओपी। अगर पीओएस पूछे तो पॉइंट ऑफ सेल, और अगर पीओपी पूछे तो पॉइंट ऑफ परचेस। सिंपल सा क्वेश्चन है ये, देखा जाए तो समझ रहे हो बात। पीओएस पूछता है एक, दोनों पूछते हैं एग्जाम में हंड्रेड परसेंट। पीओपी के जहाँ पे पीओएस होता है, एक तरह का मशीन है ये। कौन सा मशीन जिस पे देखो कभी आप शॉपिंग करने जाते हो तो यहाँ एक मशीन होता है छोटा सा, जो जिसमें आप कार्ड स्वाइप करके पेमेंट कर सकते हो, वही वही होता है पीओपी मशीन या फिर पीओएस मशीन। याद रखने के बाद एक प्रकार का मशीन है ये। तो point of purchase, point of sale दो तरह का होता है। Next, fees for two lakh to five lakh, दो लाख से पाँच लाख जो ट्रांसफ़र करने का फीस कितना होता है, ये वैसे आरटीजीएस में पूछता है, ये दोनों में सेम ही होता है वैसे लगभग। अभी थोड़ा बढ़ा घटा रहे हैं, लेकिन जब बढ़ाए देंगे तो मैं आपको बता दूंगा, फिर घटाएंगे तो मैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। चर्चा चल रही है अभी, हुआ नहीं है फाइनल। तो इसका आंसर होगा पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी भी लग जाता है इसमें, पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी भी लगता है, तो पच्चीस रुपये वैसे होता है, जीएसटी भी लगता है। दो लाख से पाँच लाख जब आप कहीं भी ट्रांसफ़र करते हो पैसे का तो ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से लिनक्स में डिफ़ॉल्ट मीडिया प्लेयर कौन सा है? डिफ़ॉल्ट मीडिया प्लेयर कौन सा है? जैसे विंडो वगैरह में विंडो मीडिया प्लेयर होता है एक, वीएलसी मीडिया प्लेयर भी एक होता है। तो लिनक्स में क्या होगा? तो लिनक्स में मालूम है कौन सा होता है? जीनोम करके होता है, जो लिनक्स और यूनिक्स दोनों में यूज़ होता है। जीनोम करके मीडिया प्लेयर है डिफ़ॉल्ट उसमें, ठीक है, याद रखना। अब नेक्स्ट, एआई, एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लैंग्वेज का अत्यधिक उपयोग किया जाता है किसमें? एआई के बारे में मैं डिटेल से एक वीडियो में आपको बताया हूँ, उस वीडियो का वीडियो उसमें डाल दिया प्लेलिस्ट में, जो ट्रिपल सी न्यू सिलेबस वाला है, पूरा लेक्चर्स है उसमें, तो उसमें है ये, उसको देखोगे तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा अच्छे से। तो समझना चाहिए हमें, अगर सारी चीज़ हमें समझ में आ जाता है ना तो ज़रूरी है नहीं क्वेश्चन मिला है कि नहीं मिला, वैसे भी हम कर लें, एग्ज़ाम अच्छा मार्क्स ले जाते हैं। इसलिए समझने और सीखने की कोशिश किया करो, क्योंकि आप कोर्स कर रहे हो, डिग्री मिलेगी आपको, एक सर्टिफिकेट मिलेगा अगर ट्रिपल सी का, मतलब आपको नॉलेज होना चाहिए। तो एआई के लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा यूज होता है सभी, लिस्प भी होते हैं, पाइथन भी होते हैं, आर एक लैंग्वेज करके होता है, तो ऑल ऑफ एवर ये सारे लैंग्वेज यूज़ होते हैं किसमें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। तो इसमें देखो मैंने ऑल ऑफ एवर क्यों किया, क्योंकि ऐसे कर दिया आपको समझाने के लिए। एक होता है जावा, वो भी बहुत यूज़ होता है इसमें, पाइथन भी बहुत यूज़ होता है, लिस्प जो है वो भी यूज़ होता है, प्रोलॉग करके वो भी यूज़ होता है, सी प्लस प्लस भी यूज़ होता है। अगर मानो अलग अलग आता है तो क्या करोगे आप, पाइथन भी बहुत पॉपुलर है इसमें, जावा भी यूज़ होता है, सारे यूज़ होते हैं, इसलिए मैंने सारा कर दिया। पाइथन, लिस्प, ये सब याद रखना है आपको। मान लो अलग अलग आ जाए तो हो सकता है पाइथन दे दें, लिस्प दे दें, या फिर प्रोलॉग दे दें, जावा दे दें, तो सारे यूज़ होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है बस, ठीक है। अब नेक्स्ट, इनमें से कौन वैलिड स्प्रेडशीट फंक्शन नहीं है? पूछ रहा है कौन नहीं है। सम नहीं है, एवरेज नहीं है, या फिर प्रोडक्ट नहीं है, या फिर सब नहीं है। तो इसमें देखो दोस्तों, आप लोग सुनते होंगे सम होता है, एवरेज भी होता है, प्रोडक्ट भी होता है, सब नहीं मिलता हमें। तो इसका आंसर क्या होगा? सब हो जाएगा, ये नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट, इनमें से क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग क्या करता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब होता है, इंटेलिजेंस मतलब क्या होता है? बुद्धि, दिमाग। मतलब दिमाग तो है वो, लेकिन असली नहीं। आर्टिफिशियल मतलब क्या होता है? जैसे आर्टिफिशियल आभूषण लेते हो ना, उसी तरह से ये भी होता है इंटेलिजेंस भी, मतलब है तो दिमाग की तरह लेकिन असली नहीं है, नकली है, काम करता है वैसे। तो गूगल असिस्टेंस देखो क्या करता है, हमारा मदद करता है, ये बहुत सारा हम यूज़ कर लेते हैं उसको, तो इसमें ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करता है, सौ परसेंट याद रखना। अब नेक्स्ट, पावर फाइव टू का मान क्या होगा? सिंपल सा क्वेश्चन है ये, इसमें आपको बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। पावर का मतलब दोस्तों सिंपल सा होता है कि जैसे हम लोग पावर पढ़ते हैं वही पावर है ये, जिसको घात कहते हैं कभी कभी, पावर का घात हिंदी में बोलते हैं ना। तो पाँच का पावर दो कितना होगा? पचम पच्चीस होगा, बस इसका आंसर यही हो जाएगा। जो भी पावर आए, वैसे पाँच दो का पावर आता है एग्जाम में, यही वाला सेम क्वेश्चन ही पूछते हैं एग्जाम में, तो जो भी आ जाए आपको सब कर लेना है। पावर का मतलब वही, पाँच का पावर दो, पाँच का पावर तीन आ जाए तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, जैसे भी हो वैसे कर लेना। अब नेक्स्ट, पीसी में एक टाइम पर एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ट्रू है कि फॉल्स? ये भी शायद एक दिन बताया था कि यार दिसंबर वाले में, याद नहीं मुझे, कोई बात नहीं, जो भी हो, थोड़ा बहुत क्वेश्चन ऐसे मिल जाता है बीच बीच में, कोशिश तो करता हूँ कि नए नए क्वेश्चन आपको बताया जाए दिसंबर के लिए स्पेशली। टेस्ट तो है ही है, ये आपको ये देखना है कितना आपको आ रहा है, कितना पढ़ाई करे हो आप, तो ये हो जाएगा ट्रू। क्या लिखा है? एक ही, एक ही नहीं, फॉल्स हो जाएगी ये। एक टाइम पे एक से ज़्यादा कर सकते हैं, एक ही नहीं, याद रखना ये बात, एक टाइम पे एक से ज़्यादा ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज कर सकते हैं सिंपली। अब नेक्स्ट, मैसेंजर किससे संबंधित है ये पूछ रहा है। मैसेंजर, तो मैसेंजर सिंपल सी बात है, किससे संबंधित है? फेसबुक संबंधित है, इसमें कुछ सोचना ही नहीं है। फेसबुक मैसेंजर वही है। इंस्टाग्राम पूछते हैं किससे संबंधित है, वो भी फेसबुक संबंधित है। व्हाट्सअप पूछ ले किससे संबंधित है, वो भी फेसबुक, क्योंकि फेसबुक का मैसेंजर, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सभी है। यूट्यूब पूछ ले तो यूट्यूब गूगल से संबंधित है, क्योंकि यूट्यूब गूगल का है, ऐसे ही, ठीक है। अब नेक्स्ट, एफ एस एफ का फुल रूप क्या होता है? क्या होता है इसका full form? F S F, बड़ा सिंपल सी बात है ये, फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन ये क्या करता है, सभी फ्री सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करता है मार्केट में हमें। अमेरिकन कंपनी है वैसे, एफ एस एफ उसका नाम है, फ्री सॉफ्टवेयर, जिसके इसी ने जैसे लिनक्स वगैरह में बहुत ज़्यादा मदद किया यही बनाने में। देखो फ्री है बिल्कुल, लिब्रे ऑफिस वगैरह भी यही प्रोवाइड करता है, इसमें बहुत सारा हेल्प करता है। तो याद रखना है आपको ये बात। अब नेक्स्ट, सीसी में कितने लोगों को ईमेल भेज सकते हैं? पहले क्वेश्चन आता था कि ईमेल मतलब ईमेल में हम अधिकतम कितने लोगों को ईमेल कर सकते हैं एक बार में, तो वैसे ये भी आ गया कि सीसी में हम कितने लोगों को भेज सकते हैं ईमेल, वही क्वेश्चन है। तो उसका आंसर होता था 500। तो उसका जब 500 होता था तो इसमें भी हम 500 कर सकते हैं। सीसी में क्या होता है कि कार्बन कॉपी होता है मेल का, कितना भी मेल उसमें सीसी में हम लिख सकते हैं, ईमेल आईडी जो होता है, जिसको जिसको भेजना हो सबको लिख दो, 500 लिख दो अधिकतम, क्योंकि अधिकतम 500 ही भेज सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट, लिनक्स की कमांड, इनमें से लिनक्स की कौन सी कमांड है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो आपको समझाने के लिए देखो, सीडी, सीडी भी लिनक्स का एक कमांड होता है, इसका मतलब होता है चेंज डायरेक्टरी। सीडी मतलब चेंज डायरेक्टरी, और एम के डी I R मतलब मेक डायरेक्टरी, इसका मतलब होता है मेक डायरेक्टरी मतलब होता है फोल्डर, चेंज फोल्डर मतलब चेंज डायरेक्टरी मतलब चेंज फोल्डर, मेक डायरेक्टरी मतलब आपको फोल्डर बनाना है। एल एस मतलब होता है लिस्ट कमांड, मतलब आपको लिस्टिंग करनी, कोई फाइल हो आपको लिस्ट टाइप में उसको बनानी है तो उसको बोलो लिस्ट कमांड। ये सब सारे उसी के कमांड होते हैं। तीनों मैंने समझाने के लिए आपको लिख दिया। वैसे क्वेश्चन पूछा था कि लिनक्स में कौन सी कमांड होती है, सब सिर्फ इतना ही भेजे थे मेरे पास, तो उसमें से एम के डी आई और सी डी शायद दिया था। जो भी हो ये इंपॉर्टेंट है तीनों, आपको तीनों पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट। अब नेक्स्ट, मेन मेमोरी कौन सी है इनमें से? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन वैसे यही सिंपल सा, इसलिए मैं अक्सर बताता रहता हूँ। फिलहाल जिसको नहीं पता उसको पता चल जाएगा आज। तो मेन मेमोरी कौन सी होती है? मेन मतलब मुख्य मेमोरी। रैम और रोम दोनों मुख्य मेमोरी के एग्जाम्पल होते हैं, दोनों मुख्य मेमोरी होते हैं। रैम मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम मतलब read only memory. S D D hard disk होता है, ये हार्ड डिस्क ड्राइव, ये मेन मेमोरी नहीं होती, सेकेंडरी मेमोरी में आ जाता है। ठीक है, ये याद रखना ये बात। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी क्यूआर कोड सबसे पहले यूज़ की थी? बहुत इंपॉर्टेंट है ये। देखो, अगर ऐसा ये चारों ऑप्शन आता है आपके सामने तो आपको पेपाल पे करना है। मैं समझा देता हूँ, समझ लो। अगर उसमें डेंसो वेब है, जैसे एक डेंसो वेब कंपनी ने इसको बनाया था, क्यूआर कोड किसने बनाया? डेंसो वेब बनाया, सबसे पहले उसी ने इसको बनाया था, उसी ने यूज भी किया था। डेंसो वेब एक कंपनी है। अगर डेंसो वेब आता है आपके ऑप्शन में, मेरे पास एक लिंक भेजा था क्वेश्चन, तो बोला था कि उसमें यही ऑप्शन थे, अगर यही ऑप्शन है तो आपको पेपाल पे करना है, नहीं तो एक है डेंसो वेब, लिख देता हूँ मैं समझाने के लिए। जैसे डेंसो वेब ऐसे, यही है डेंसो वेब, ऐसे करके सिंपल सा है, डेंसो वेब, सॉरी ई है, डेंसो वेब, ये यहाँ पे ई है, ये डेंसो वेब। तो डेंसो वेब ने इसको बनाया था और उसी ने पहले यूज़ भी किया था। अगर ये आता है तो आपको यही करना है, नहीं तो आपको पेपाल पे करना है, याद रखना ये बात। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस में डिफ़ॉल्ट सेव लोकेशन कौन सी है? लिब्रे ऑफिस अगर आप यूज़ कर रहे हो, कोई फाइल अगर सेव किए तो डिफ़ॉल्ट रूप से किस जगह पे वो सेव हो जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्यूमेंट में। डिफ-, डिफ़ॉल्ट रूप से डॉक्यूमेंट में सेव होता है। ये लिब्रे ऑफिस में भी पूछे तो भी डॉक्यूमेंट, और उसमें पूछे क्या बोलते हैं एम एस ऑफिस में पूछे तो भी डॉक्यूमेंट में ही ये डिफ़ॉल्ट रूप से सेव होगा, अगर आप उसको लोकेशन चेंज नहीं करोगे तो। ठीक है, अब नेक्स्ट, इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या होता है? मतलब सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में, ये वाला बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। वैसे मुझे मालूम है कई लोग हैं बहुत पहले से पढ़ते हैं, मैं जानता हूँ। आप सबको मैं जो एक दो बार कमेंट कर देता है ना मेरे वीडियोस पे, उसको मैं कभी भूलता नहीं। अब जाहिर ना करूँ अलग बात है वो, लेकिन उसको हमेशा के लिए याद हो जाता है मुझे वो। यही मेरी आदत है, आज से नहीं बहुत दिनों से मैं बहुत लोगों को जानता हूँ। आप लोग भले ना आपको फील ना हो, पता ना हो, अलग बात है, लेकिन मैं अच्छे से जानता हूँ, ये समझ लेना। तो इसका आंसर क्या होगा? वेब ब्राउज़र। ठीक है, इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? वेब ब्राउजर, सिंपल से। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा बटन सिलेक्ट सेंटेंस को मिटाने के लिए दबाया जाता है? कोई सेंटेंस सेलेक्ट किए हो तो कौन सा बटन दबाओगे तो डिलीट हो जाएगा वो। बड़ा सिंपल सा है ये, बैक स्पेस करोगे तो भी वो सिलेक्ट किए होगे हट जाएगा, और डिलीट करोगे तो भी हट जाएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए एंड बी दोनों। ठीक है, दोनों से होता है ये। ठीक है, अब नेक्स्ट, फ्लोर 1209 11 का उत्तर क्या आएगा? तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी देखा जाता है। मैं एक वीडियो बना दी, वैसे आप लोग वो देखे कि नहीं देखे जो फार्मूला का वीडियोज़ है तो उसको सभी देख लेना ज़रूर, उसके कई सारे क्वेश्चन आपको फंसेंगे एग्जाम में, जो फार्मूला वाला वीडियो देख लेगा। आपको लेके चलता हूँ समझाने के लिए, थोड़ा सा इसे समझा दूँ मैं हल्का सा। जैसे ले गए, फ्लोर का मतलब वैसे होता क्या है, डिविजिबल, जो डिवाइड हो जाएगा ना उसी से वही आएगा। फ्लोर में फ्लोर में कम आता है, एक होता है सीलिंग। तो फ्लोर में देखो 1199 मतलब 1209 लिखा हुआ है, 1209 11 से कटेगा नहीं, लेकिन 1199 ना 11 से कट जाएगा। इसीलिए क्या होता है कि ये कम वाला आता है इसमें, क्योंकि कम वाला कट जाता है। तो ये हो गया फ्लोर। फ्लोर सेम दोनों, एक होता है सीलिंग, फ्लोर और सीलिंग सेम होता है। फ्लोर वाले में क्या होता है, जैसे 1209 नहीं कट रहा है, 1199 कटेगा, उसके बाद 1210 कटेगा। तो 1210 किस में आएगा मालूम है? सीलिंग यहाँ कर दो बस, ceiling S sorry C E ऊपर आ गया वैसे, सीलिंग सीलिंग लिख दिया मैंने, अब इसको एंटर कर दो। देखो 1210 आ गया, मतलब सीलिंग से बड़ा वाला आएगा और फ्लोर से छोटा वाला आएगा। ग्यारह सौ निन्यानवे छोटा वाला होगा जो ग्यारह से कटेगा और बारह सौ दस बड़ा वाला होगा। तो बड़ा वाला सीलिंग से आएगा, फ्लोर वाला से छोटा वाला आएगा। इतना याद रखना है आपको। अब नेक्स्ट, ई वॉलेट में ई का मतलब क्या होता है? अब बताओ, ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। सारे क्वेश्चन में भाई आपसे बताया ना कि जो पूछे जाते हैं वही मैं आपको बताता हूँ, जो आप, आप लोग भेजते हो, जैसे आप भी लोग भी भेजोगे ना वही, तो वही मैं बताता हूँ। ई वॉलेट में ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक। ऐसा क्वेश्चन मिल जाता फ्री में एक नंबर मिल जाएगा आपका, ऐसा मिलेगा दो चार मिलेगा फ्री वाला, बाकी हार्ड भी रहेगा। अब नेक्स्ट, ईमेल और फैक्स एक ही चीज़ होती है, ट्रू है कि फॉल्स है? तो इसका फुल फॉर्म, जैसे ईमेल का फुल फॉर्म तो इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है, सभी जानते हो ये बात। मेल मतलब होता है पत्र, चिट्ठी, तो इलेक्ट्रॉनिक मेल। और फैक्स का फुल फॉर्म हमें पता होना चाहिए। फैक्स का मतलब होता है फार अवे जेरोक्स। क्या? फॉर अवे, फार करके बोलते हैं इसको, फार अवे जेरोक्स, ठीक है। तो वही होता है, लिख देता हूँ मैं, फार अवे, वही अवे वाला, और जेरोक्स सभी जानते हो ये, ये वाला। तो क्या है फॉर अवे जेरोक्स। फैक्स का मतलब दोनों में डिफरेंस होता है दोस्तों, एक नहीं होता। देखो फैक्स क्या पहले यूज़ होता तो कम हो गया। फैक्स जो पहले क्या था, इंटरनेट नहीं था तब भी यूज़ होता था। टेलीफोन लाइन से ये जो एसटीडी नहीं होता, टेलीफोन लाइन से इसको भेज देते थे फैक्स। ईमेल क्या है, आजकल हर कोई अपने मोबाइल से देखो बैठे बैठे भेज रहा है। तो दोनों में डिफरेंस बहुत है ना, समझ सकते हो आप लोग। तो ये फुल फॉर्म में पता होना चाहिए आपको, यही था इसके बारे में। अब नेक्स्ट, क्या माउस के बटन को आपस में बदला जा सकता है? ये ट्रू है कि फॉल्स? इसके बारे में जानते हो कि नहीं जानते हो? ये हार्डवेयर का क्वेश्चन है समझ लो, क्योंकि माउस के बारे में जब भी कोई क्वेश्चन पूछे तो हार्डवेयर का हो जाता है वो। अब इसमें क्या होता है, जैसे कंप्यूटर आप जब भी यूज़ करते हो तो पहले आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल में चले जाना है। जब कंट्रोल देखो, ये कंट्रोल पैनल यही है, कंट्रोल पैनल में जब जाओगे तो इसमें देखोगे तो हार्डवेयर का ऑप्शन, ये देखो हार्डवेयर के बारे में लिखा हुआ है। तो हार्डवेयर में जब जाओगे आप, जैसे ये, इसमें माउस ढूंढना है हमें, तो माउस ये देखो, ये माउस है। माउस पे जब क्लिक करोगे, माउस सेटिंग है, समझ लो माउस के बारे में सेटिंग है इसमें। तो ये देखो माउस प्रॉपर्टीज़ आ गया हमारे सामने, बटन पे है ये, ये तो ये माउस दिख रहा है। तो अभी देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ मालूम है, switch primary and secondary button. अभी देखो ये जो ब्लू दिख रहा है ऊपर, ब्लू लेफ्ट साइड है, लेफ्ट बटन, जैसे माउस ऐसे होता है, लेफ्ट की तरफ ब्लू है, मतलब ये अभी हमारा प्राइमरी जो है लेफ्ट क्लिक है, लेफ्ट वाला बटन प्राइमरी बटन है माउस का। लेकिन जैसे ही इस पर क्लिक टिक करोगे, ये वाले बटन पे टिक किया, देखो ये ब्लू अब आ गया किस साइड, राइट साइड आएगा। अभी हमारा प्राइमरी बटन राइट हो गया है। अब मैं राइट क्लिक करूंगा तभी हटेगा। देखो राइट क्लिक किया, अब हट गया, फिर आके लेफ्ट आ गया। मतलब हम जो जैसे लेफ्ट ही काम करता है, कोई लोग, बहुत लोग होते हैं ना लेफ्ट हैंड से काम करते हैं, उनके लिए तो बिल्कुल ये बदला जा सकता है। इसका आंसर ट्रू हो जाएगा। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है, ट्रू है कि फॉल्स?
तो बड़ा सिंपल सा है ये भी, तो है ही है सॉफ्टवेयर हो कंप्यूटर का, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है वैसे ये ओरिजिनली, लेकिन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी इसको बोल सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। तो लिब्रे ऑफिस एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ये बात पता होना चाहिए। लेकिन अगर सिस्टम सॉफ्टवेयर पूछता है तो गलत हो जाएगा। ये सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, लेकिन है तो कंप्यूटर का ही सॉफ्टवेयर है कि नहीं। तो ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट, ईमेल में संदेश कहाँ होता है? सिंपल सा क्वेश्चन ये भी है, लेकिन पता होना चाहिए। पता क्यों होना चाहिए, मैं आपको इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा थोड़ा सा। और तो जब भी आप कभी पहले भेजने वाली बात समझ लो, जब आप मेल करते हो, जैसे कोई मेल लिख रहे हो, जब लिखे उसके बाद उसको भेजे नहीं आप, बाद में सोच रहे बाद में भेजूंगा, तो क्या चला ड्राफ्ट में चला जाएगा। एक होता है ड्राफ्ट, तो ड्राफ्ट में चला जाएगा। फिर उसको जाओगे एडिट करोगे, फिर से सेंड कर दिए। जब उसको सेंड करोगे तो पहले कहाँ चला जाएगा, आउट बॉक्स में चला जाएगा। फिर जब आउट बॉक्स में चला जाएगा उसके बाद फिर जब डिलीवर होगा वहाँ पे जिसके पास भेजे हो आप, तो फिर वो सेंट बॉक्स में चला जाएगा। और आए हुए जो भी ईमेल हमारे पास आते हैं, आप पूछ रहा है संदेश कहाँ होता है, तो इनबॉक्स में होता है। जितने भी आए हुए संदेश होते हैं सब इनबॉक्स में होते हैं। फिर दोस्तों यही था आज का आखिरी क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। फिर आते हैं क्वेश्चन पे, उससे पहले आप सभी छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को सब लोग लाइक कर देना। तो लाइक सबको करना है, ठीक है। जो जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए हो वो लोग लाइक करके जाना। वैसे सब लोग नहीं करते, मैं जानता हूँ, कोई बात नहीं, लेकिन कर दिया करो। और जो लोग नए हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना। और दोस्तों एक मेरा दूसरा वाला चैनल है जिसको कहानियाँ सुनना पसंद है, उसमें मैं कहानियाँ सुनाता हूँ, तो वो भी सब्सक्राइब कर लेना, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में से दे देता हूँ। फिर आते हैं क्वेश्चन पे। तो दोस्तों कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि उमंग एप्लीकेशन की शुरुआत कब हुई थी, किसने किया था, ऐसा पूछा था मैं आपसे। तो 23 नवंबर 2017 को किया गया था। किसके द्वारा? पीएम मोदी के द्वारा किया गया था। और कौन सा मंत्रालय था? वो था electronic and IT, ministry of electronic and IT ministry जो है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, उसने इसको, उसके अंडर में आता है उमंग एप्लीकेशन। इसका फुल फॉर्म होता है unified mobile application for new age governance. इसमें भारत सरकार की सभी तरह की योजनाएं पाई जाती हैं। बहुत सारा बताता रहता हूँ मैं आपसे वैसे। और पूछा था प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट की क्या होता है लिब्रे ऑफिस में, वैसे मैं पूछा था लिब्रे ऑफिस का आंसर होगा कि control plus shift plus O. और अगर पूछ ले आपसे कभी भी एम एस ऑफिस में तो कंट्रोल प्लस एफ टू होता है एम एस ऑफिस के लिए। आंसर किसने दिया? शिखा पांडे, प्रेरणा सोनी, रितेश शर्मा, अंकुर अग्रहरी, अमृता कुमारी, ललिता चौहान, आदर्श पांडे, एकता सिंह ने सही आंसर दिया। और भी कई लोगों ने वैसे सही आंसर दिया था इसका। तो आज का क्वेश्चन है कि इंसर्ट टेबल करने की शॉर्टकट की क्या होती है, और पोर्ट नंबर आपको बताना है एस टी टी पी एस और एस टी टी पी दोनों का बताना है पोर्ट नंबर, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों क्वेश्चन जो मैं दिया हूँ। बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को ऑल द बेस्ट, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।